हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं Shiv sir ground study platform में आप सभी का स्वागत करता हूं। जी हां दोस्तों, एक बड़ी सूचना निकल करके आपके सामने आ रही है। आप यहां पे देखेंगे शिक्षक भर्ती 2023 जो है इसकी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। कब से शुरू होगी उसके बारे में हम लोग जानकारी यहीं पे बात करेंगे इसी वीडियो में। साथ ही आपको किस तरीके से काउंसलिंग करना है उसके बारे में भी मैं इसी वीडियो में बताऊंगा। साथ ही यदि आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाएं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। साथ ही हम चलिए आगे बढ़ते हैं कि क्या जानकारी इसमें बोला गया है। कंप्लीट आप वीडियो के स्किप ना करें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो आप यहाँ पे देखेंगे कुछ जानकारी दिया हुआ है कि शिक्षक भर्ती 2023 लिखित परीक्षा परिणाम के बाद, ठीक है, परिणाम परिणाम आप वेबसाइट vyapam के साइट पर आप देख पाएंगे। वहीं इसमें काउंसलिंग के लिए नियुक्ति प्रक्रिया की काउंसलिंग माध्यम की जाएगी। ऑनलाइन काउंसलिंग की विस्तृत जानकारी आप एजुकेशन पोर्टल पे आप देख पाएंगे। छत्तीसगढ़ के जो एजुकेशन पोर्टल है वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, आप यहाँ पे जाके के पूरी जानकारी आप यहाँ पे देख पाएंगे इस एजुकेशन पोर्टल वाले साइट पे। साथ ही शिक्षक पद के ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया प्रारंभ की जा रही है, जो नीचे दिए गए इस रैंक तक कर सकेंगे। अब कैसे होगी इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। देखिए आप यहाँ पे देखेंगे अनारक्षित मतलब जनरल कैटेगरी में जो मुक्त होंगे वो 801 रैंक तक के ऑनलाइन काउंसलिंग में भाग ले पाएंगे। वहीं महिला जो होंगे वो 950 रैंक तक के भाग ले पाएंगे। वहीं अनुसूचित जाति की बात करें, एससी की बात करें, तो वो मुक्त में चार हज़ार एक सौ बानवे रैंक तक के अभ्यर्थी ऑनलाइन काउंसलिंग में भाग ले पाएंगे। महिला की बात करें तो चार हज़ार तीन सौ चौबीस तक रैंक के अंदर जो होंगे वह भाग ले पाएंगे। वहीं अनुसूचित जनजाति की बात करें, एसटी की बात करें, तो एसटी का हो जाएगा आपका तीन हज़ार सॉरी पैंतीस पैंतीस हज़ार नौ सौ ग्यारह तक के जो भी अभ्यर्थी हैं वह भाग ले पाएंगे। और वहीं महिला की बात करें तो पैंतीस हज़ार नौ सौ ग्यारह तक इसमें भी दिया गया है। वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो पिछड़ा वर्ग में हम देखेंगे कि पंद्रह सौ निन्यानवे तक है फीमेल का या मुक्त का, और यहाँ पे फीमेल का है सत्रह सौ छब्बीस रैंक तक के अभ्यर्थी पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो ये काउंसलिंग कब से शुरू होने वाली पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी कि काउंसलिंग ऐसी कौन सी गलती है जिससे आप रिजेक्ट हो सकते हैं, उससे बचने के लिए आप कंटिन्यू बने रहें। जब भी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी तो उसके बारे में आपको उस वीडियो में संपूर्ण जानकारी दिया जाएगा। काउंसलिंग आपका 14 अगस्त से शुरू होने वाली है। ठीक है, तो 14 अगस्त से शुरू होने वाली, कैसे आपको काउंसलिंग करना है, किस पोर्टल पे जाना है, कंटिन्यू मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा काउंसलिंग स्टार्ट होने के साथ कि किस तरीके से आपको काउंसलिंग कराना है, ठीक है, या करना है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे मैं वह वीडियो लेकर के आऊँ आपको तत्काल notification मिल सके। चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसी के साथ एक अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।